हेलो बच्चों, कैसे हो आप? अरे मुझे पहचाना? मैं हूँ टुक टुक। अक्सर आपकी क्लास में आता रहता हूँ। मुझे आपकी क्लास बहुत पसंद है और आप सब भी। पता है, मेरी मम्मी मुझे आज यहाँ छोड़ने आई थी, क्योंकि मुझे पता था आज आपकी मैडम घटाने के सवाल सिखाएंगी और मुझे भी घटाना सीखना था। जानते हैं क्यों? क्योंकि कल मुझे एक दुकानदार ने बेवकूफ़ बनाया। जानते हो कैसे? अरे बताता हूँ बताता हूँ। कल मेरी मम्मी ने दस रुपए दिए थे और मम्मी ने कहा जाओ टॉफ़ी ले आओ। मैं दौड़ा दौड़ा गया और तीन रुपए की टॉफ़ी ले ली। दुकानदार को दस रुपए दिए, उसने मुझे पाँच रुपए वापस दिए। क्योंकि मुझे घटाना नहीं आता था, मैं खुशी खुशी घर आ गया। और घर आने के बाद में जब मैंने मम्मी को पैसे दिए तो मम्मी ने कहा, अरे ये तो पैसे कम हैं। तो इसलिए मुझे मम्मी ने आज स्कूल में भेजा है यहाँ, ताकि मैं घटाने के सवाल सीख सकूं। और वैसे भी आपकी मैडम तो कहानियों से पढ़ाती हैं, मुझे कहानियाँ बहुत पसंद हैं। आप जानते हो, मेरी दादी भी कहानियाँ सुनाती है जब मैं रात को सोता हूँ। तो चलो आज मैं भी आपके साथ पढ़ूंगा। अरे मैडम आ गई, चलो मैडम के पास चलते हैं। हेलो बच्चों, कैसे हो आप? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो बच्चों, अरे आज देखो हमारे साथ कितने सारे बच्चे आए हैं, कुछ नए भी हैं। बच्चों आज हम बात करेंगे घटाने की, पर उससे पहले देखो मैं क्या लाई हूँ आप लोगों के लिए। क्या है ये? चॉकलेट्स। आप सबको चॉकलेट्स पसंद है ना? अच्छा, ये चॉकलेट्स हैं रिंकू की। अब ये बताओ, रिंकू ने अगर एक चॉकलेट रिंकू के बराबर में जो बैठी है सृष्टि, उसको दे दी, तो रिंकू के पास बताओ कितनी चॉकलेट बची?
बताओ। वेरी गुड, आपने बताया कि रिंकू के पास चार चॉकलेट बची। बच्चों, इसका अर्थ है कि आपने अपनी पहली कक्षा में और इससे पूर्व की कक्षा में इकाई अंक का ज्ञान बहुत अच्छी तरह लिया है। अब बच्चों, हम बात करते हैं, देखो ये क्या है? पेंसिल्स हैं, और ये तो आपके काम में डेली आती हैं। बच्चों, ये पेंसिल है सोनू की। सोनू ने अपने आसपास में जो उसके चार फ्रेंड्स बैठे थे और पेंसिल नहीं लाए थे, उनको चार पेंसिल दे दी। अब देखो, बताओ, ये टोटल पेंसिल थी हमारे पास बारह और चार पेंसिल रिंकू ने अपने दोस्तों को दे दी। तो बताओ रिंकू के पास कितनी पेंसिल बची? वेरी गुड, रिंकू के पास बची आठ पेंसिल। बच्चों, इससे पता चलता है कि आपने अपनी पूर्व कक्षा में ढाई का अंक यानी कि दो अंकों की घटा भी बहुत अच्छी तरह सीखी है। चलो तो बच्चों, अब मैं आपको एक कहानी सुनाती हूँ। ये कहानी नहीं है, ये कहानी है हमारे बिट्टू की। पता है, कल बिट्टू का बर्थडे था और बिट्टू के घर में रसगुल्ले बने थे। आप सबको रसगुल्ले बहुत पसंद है ना? हाँ, सबके मुंह में पानी आ गया, सबको खिलाऊंगी रसगुल्ले। तो बच्चों, जब बिट्टू के घर में रसगुल्ले बने तो बिट्टू की दादी ने कहा, बिट्टू यहाँ आओ, रसोई में जाओ और रसगुल्ले गिन कर आओ, और सुनो, जब तक मेहमान ना आ जाए किसी को देना नहीं। अब बिट्टू दौड़ा दौड़ा कहाँ गया? रसोई में। और रसोई में जाने के बाद में बिट्टू रसगुल्ले गिनने लगा। बिट्टू के मुंह में पानी आ रहा था क्योंकि उसको भी रसगुल्ले बहुत पसंद थे, परंतु बिट्टू ने रसगुल्ला खाया नहीं। जानते हो क्यों? क्योंकि वो दादी की बात मानता था। अब बिट्टू की छोटी बहन आती है और उसके भी मुंह में, अब वो तो छोटी है ना, उसके भी मुंह में पानी आ रहा था। उसने कहा, भैया प्लीज मुझे एक रसगुल्ला दे दो। अब बिट्टू ने उससे कहा, दादी ने मना किया है, लेकिन क्योंकि वो छोटी थी और जिद कर रही थी तो बिट्टू ने उसको रसगुल्ला दे दिया। उसने फिर एक रसगुल्ला और मांगा तो बिट्टू ने कुल मिलाकर उसको दो रसगुल्ले दे दिए। अब बिट्टू ने जब रसगुल्ले गिने थे तो कितने थे? 106। और दो रसगुल्ले बिट्टू ने छोटी बहन को दे दिए। तो बताओ बच्चों, बिट्टू के पास कितने रसगुल्ले बचे?
वेरी गुड, बहुत अच्छे। आपने बताया कि 104 रसगुल्ले। इससे पता चलता है कि आपने अपनी पूर्व की कक्षा में सैकड़ा यानी कि इकाई ढाई सैकड़ा अर्थात तीन अंक के घटा के सवाल बहुत अच्छी तरह सीखे हैं। तो बच्चों, आज हम बात करते हैं कि हम कैसे चार अंक के, पाँच अंक के और छह अंक के संख्याओं के घटा के सवाल करते हैं। तो आइए चलते हैं, लेकिन घटा के सवाल शुरू करने से पहले हम कुछ मुख्य बिंदुओं के बारे में बात करेंगे। देखो बच्चों, हम बात करते हैं उधार लेकर घटाने योग्य में याद रखने योग्य बातें। सबसे पहले हम मुख्य बिंदु, हम जब भी किसी सवाल को घटाना आरंभ करते हैं तो हम देखते हैं कि संख्याओं को इकाई तरफ से ही लिखना आरंभ करते हैं। जैसे आपके पास एक उदाहरण दिया हुआ है, जब भी हम सवाल लिखेंगे तो कहाँ से लिखेंगे बच्चों? इकाई की तरफ से ही लिखना आरंभ करेंगे। और फिर हम ध्यान रखते हैं कि इकाई की तरफ से ही हम घटाना आरंभ करते हैं। जैसे आपने देखा यहाँ पर एक संख्या है इकाई की तरफ पर नौ, तो हम जब घटाना आरंभ करेंगे वो कहाँ से करेंगे? नौ से, यानी कि नौ में से हम तीन को घटाएंगे। ऊपर की संख्या से नीचे की संख्या को घटाते हैं। तो बच्चों, हमें ध्यान रखना है कि जो भी संख्या हमारी ऊपर दी गई है उसमें से हमें नीचे वाली संख्या दिखानी है। ठीक है, जैसे कि हमारा नौ था तो नौ में से तीन गए तो कितने बचे बच्चों? छः बचे। घटाने के लिए ऊपर बड़ी संख्या लेते हैं और अगर संख्या छोटी है तो हम उधार ले लेते हैं। अर्थात जब भी बच्चों हम घटाना शुरू करेंगे तो हम हमेशा बड़ी संख्या में से घटाना प्रारंभ करते हैं और बड़ी संख्या में से छोटी संख्या को घटाते हैं। और जब भी हमें अगर संख्या हमारी छोटी ऊपर आ जाती है तो जानते हैं हम क्या करते हैं? हम लेते हैं उधार। अब उधार कैसे लेते हैं, आओ हम वो भी देखते हैं। उससे पहले एक उधार लेने से पहले भी कुछ मुख्य बिंदु होते हैं, जैसे एक धाई। बच्चों आपने देखा एक धाई बराबर होती है हमारी दस इकाई के। एक धाई किसके बराबर होती है? दस इकाई के।
आप जानते हैं इकाई, धाई, सैकड़ा, हजार। हम बात करते हैं कि इकाई जो है वो धाई के पहले आती है। तो एक धाई किसके बराबर होगी, यानी कि जब भी हम एक धाई को उधार लेंगे तो वो हमारे किसके बराबर जाएगा, दस इकाई के। समझ में आई बच्चों? और एक सैकड़ा हमारा दस धाई के बराबर होता है। उसी तरह एक हजार बराबर दस सैकड़ा होता है और एक दस हजार बराबर दस एक हजार होता है। एक लाख बराबर दस दस हजार होता है और एक दस लाख बराबर दस एक लाख होता है। तो बच्चों, इसका ध्यान हम कैसे रखेंगे, हम अभी आगे इसके बारे में बात करते हैं। उससे पहले चलो हम देखते हैं कहाँ चलते हैं। जानते हैं ये कौन है? ये है रिंकी और ये है सोनू। सोनू और रिंकी एक दूसरे के पड़ोसी हैं। रिंकी की मम्मी ने रिंकी को दस रुपए दिए हैं और सोनू की मम्मी ने भी सोनू को दस रुपए दिए हैं। रिंकी और सोनू दोनों एक साथ खेला करते हैं। बच्चों, जब रिंकी और सोनू दोनों एक साथ खेल रहे थे तभी वहां पर एक खिलौने वाला आया। और जानते हो खिलौने वाले के पास क्या थी? एक बहुत सुंदर डॉल थी और रिंकी को वो डॉल बहुत पसंद आई। उसने खिलौने वाले भैया से पूछा, भैया ये कितने की है? तो उस खिलौने वाले ने बताया कि ये बीस रुपए की है। अब रिंकी ने सोचा कि डॉल तो है बीस रुपए की, और जबकि रिंकी के पास कितने पैसे थे? केवल दस रुपए। और सोनू के पास भी कितने थे? दस रुपए। तो रिंकी ने सोचा अगर मैं सोनू से दस रुपए उधार ले लूं तो ये डॉल मेरी आ जाएगी। अब क्योंकि सोनू रिंकी का पड़ोसी दोस्त था तो सोनू ने भी उसको दस रुपए उधार दे दिए। तो अब रिंकी के पास कितने हो गए? दस और दस बीस। और बीस रुपए की वो डॉल रिंकी ने खरीद ली। अब रिंकी भी खुश हो गई। तो बच्चों, हमें जब भी कभी ज़रूरत होती है हम हमेशा अपने पड़ोसी दोस्त से उधार लेते हैं। और एक बात ध्यान रखना बच्चों, हम हमेशा अपने पड़ोसी मित्र से ही उधार लेते हैं। कभी भी अगर हमें ज़रूरत पड़ती है तो हम ऐसा थोड़े ना करते हैं कि अपने पड़ोस को छोड़कर दूसरे पड़ोस में जाएंगे। नहीं, हम क्या करते हैं, जो भी हमारा सबसे पड़ोस का मित्र होता है जो बिल्कुल हमारे बराबर में रहता है। हम उधार हमेशा उसी से लेते हैं। जैसे इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार। इकाई कहाँ से उधार लेती है? ढाई से। उसी तरह ढाई कहाँ से उधार लेता है? सैकड़े से। और सैकड़ा कहाँ से उधार लेता है बच्चों? हजार से। और फिर हजार दस हजार से, दस हजार लाख से। और यह क्रम इसी तरह चलता रहता है। तो अब हम चलते हैं अपने चार अंकीय घटाने के प्रश्न को लेकर। तो बच्चों, आज हम देखेंगे कि चार अंकीय घटाने का प्रश्न कैसे हल करते हैं। जैसा कि अभी आप लोगों ने बताए मुझे, उसके अनुसार आपको इकाई ढाई सैकड़ा तक तो घटाना आता है। अब हमारे पास एक एक्स्ट्रा संख्या आ गई है, वो है हजार। सैकड़े से आगे क्या बढ़ा? हजार। तो हजार का हम घटाना कैसे आरंभ करते हैं? वही नियम पर आते हैं जो हमने कुछ समय पहले पढ़े थे कि हम कोई भी संख्या जब हम घटाते हैं तो शुरुआत कहाँ से करते हैं बच्चों? इकाई से। इकाई में से आरंभ करते हैं और घटाना भी हम इकाई से ही आरंभ करते हैं। जैसे नौ में से तीन गए तो बचा क्या? छः। कितना बचा? नौ में से तीन गए तो बचा छः। अब बच्चों, इकाई के बाद क्या आता है? ढाई। आपने देखा ढाई पे कितनी संख्या है? सात। और नीचे कितनी संख्या है? आठ। तो क्या सात में से आठ चला जाएगा? घट जाएगा? नहीं घट सकता, क्योंकि सात कैसी संख्या है? छोटी संख्या है। तो हम क्या करते हैं? ढाई का पड़ोसी दोस्त कौन है? सैकड़ा। यानी कि हम सैकड़े से उधार ले लेते हैं। हम क्या करते हैं? सैकड़े से उधार लेते हैं। जब सैकड़े से हमने एक उधार लिया तो एक आपको पता है कि एक सैकड़ा किसके बराबर होता है? दस ढाई के बराबर। तो जब एक सैकड़ा इधर उधार जाएगा तो यहाँ पर कितना हो जाएगा? दस और सात सत्रह। क्या हो जाएगा बच्चों? सत्रह। और यहाँ से क्योंकि उधार चला गया तो यहाँ रह गया हमारा फाइव। समझ में आई बच्चों? अब आप देखो, सत्रह में से आठ गए। अब आपको घटाना है कि सत्रह में से आठ गए तो कितने बचे? ये बचे हमारे नौ।
और यहाँ पर सैकड़े वाली जगह पर जहाँ क्या था बच्चों, पहले छः था, लेकिन एक उधार दे दिया तो कितना बचा? पाँच। तो अब हम पाँच में से सात को घटाते हैं। क्या पाँच में से सात जा सकता है? नहीं जा सकता। तो हम क्या करते हैं, हजार में से एक सैकड़ा उधर हासिल ले लेते हैं, यानी कि एक हजार बराबर दस सैकड़ा होता है। तो यहाँ पर दस और पाँच पंद्रह। अब हमें देखना है कि पंद्रह में से सात गए तो कितने बचे? कितने बचे बच्चों बताओ? वेरी गुड, आठ बचे। पंद्रह में से हमने सात घटा दिया तो आठ बचे। अब बच्चों यहाँ से तो एक इसने उधार दिया था, तो यहाँ पर कितनी संख्या रह गई थी? फोर, चार। और अब हम क्या करते हैं, हजार में ऊपर चार है और नीचे एक है, तो यह तो आसानी से घट जाएगा। तो चार में से एक गया तो हमारा क्या बचा? तीन। तो इस तरह बच्चों हम हमेशा अपना इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार की सहायता से उधार लेकर भी संख्या को घटा देते हैं। अब हम आते हैं अपने दूसरे प्रश्न की तरफ। बच्चों यह भी एक उदाहरण है, आप इसे करें। तो देखिए हम फिर से आरंभ कहाँ से करते हैं? इकाई से। और आपको पता है नौ बड़ी संख्या है, तो नौ में से तीन गए तो कितना बचा बच्चों? छः बचा। अब बच्चों दहाई में क्या संख्या है? जीरो है। तो जीरो देखकर आप डर तो नहीं गए? जीरो का मतलब होता है कुछ नहीं। तो जीरो में से आठ को आप कैसे घटाएंगे? बिल्कुल उसी क्रम में हम चलते हैं। आइए देखते हैं, यहाँ पर सैकड़ा है तो सैकड़े से जब हम ढाई में उधार लेंगे तो एक सैकड़ा किसके बराबर होता है? दस ढाई के। तो यहाँ से एक सैकड़े में से हमने उधार लिया तो यहाँ तो रह गया तीन और यहाँ रह गया, हो गया दस। तो दस में से आठ को हम घटा देंगे। अब बताइए जल्दी से, दस में से आठ गया, टुक टुक बताएगा, दस में से आठ गया कि बचा हमारा दो। आई बच्चों समझ में? अब हमारे पास सैकड़े पर कितनी संख्या हो गई है? तीन हो गई है। तो तीन में से जीरो गया तो कितना बचा बच्चों? तीन। और यहाँ पर तो सात बड़ा था, तो सात में से अगर हम एक घटाते हैं तो बचता है छः। तो इस तरह बच्चों हम अपने घटाने के प्रश्न को हल करते हैं। ये बच्चों आपके चार अंक है, यानी कि इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार तक के प्रश्न को इस तरह से हम हल कर सकते हैं।
अब हम देखते हैं एक पांच अंकीय संख्याओं का घटाना। बच्चों, आपको पता है अभी जो हमने प्रश्न हल किया था वो था हमारा चार अंकीय और ये है हमारा पांच अंकीय। तो आप जानते हैं इसमें कितना अंतर आया? वो हमारा हजार तक था, अब हमारी जो संख्या आई है वो आ गई हैं दस हजार तक। तो घटाने की प्रक्रिया हम पुनः वहीं से आरंभ करते हैं, लेकिन मेरे साथ एक बार फिर से बोलो। पांच अंकीय सवाल है तो हमें याद रखना है इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। फिर से बोलो, इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार। तो हमारे यहाँ पर कितने हैं? पांच अंक हैं। चलिए तो हम आरंभ करते हैं। छः में से सात गए। जैसे आपको पता है कि हम इकाई से आरंभ करते हैं। अब बताइए छः में से सात चले जाएंगे? नहीं जाएंगे। तो हम क्या करेंगे बच्चों? हम अपने दहाई से एक अंक उधार ले लेंगे और यहाँ पर हो गया सोलह। सोलह में से सात गए। अब आप बताइए सोलह में से सात गए तो कितने बचे बच्चों? बचे हमारे नौ। वेरी गुड। अब यहाँ से तो एक उधार दे दिया था तो यहाँ पर भी एक कम हो जाएगा। ये कितना बचा बच्चों? सेवन। तो सेवन में अब दहाई के अंक में ऊपर सेवन है और नीचे फाइव है, तो सेवन में से हम फाइव को घटा सकते हैं ना। तो बताइए सेवन में से जब हम फाइव को घटाते हैं तो कितना बचता है? दो। वेरी गुड बच्चों। अब हम बात करते हैं सैकड़े की। आप ध्यान से देखो, सैकड़े पे हमारी फिर से वही सेवन संख्या है और नीचे कितनी संख्या है? एट है। अर्थात सेवन छोटा है और एट कैसा है बच्चों? बड़ा है। तो सेवन में से एट को हम घटा देंगे? नहीं घटा सकते। जब हम नहीं घटाएंगे तो हमें क्या करना है बच्चों? हमें फिर से हजार से उधार लेना है। और आपको पता है कि एक हजार किसके बराबर होता है? दस सैकड़े के। तो हम यहाँ पर उधार लेते हैं। हम हजार से उधार लेंगे। यहाँ पर हजार था और जब फाइव एक उधार देगा तो बचेगा कितना? फोर। और यहाँ पर हमारा दस सैकड़ा जुड़ गया, तो दस और सात कितने होते हैं बच्चों? सत्रह। तो सत्रह में से अब आपको आठ को घटाना है। तो जल्दी से सोच के बताइए, देखती हूँ इतने कौन जवाब देता है। सत्रह में से आप आठ को घटाइए।
वेरी गुड, इस बार कन्नू ने आंसर दिया। तो कन्नू ने बताया कि बचे मैडम जी नौ। बहुत बढ़िया बेटे। अब हम देखिए हजार पर हमारी कितनी संख्या है? चार। और चार में से अगर हम तीन को घटाते हैं तो हो जाता है हमारा, बचता है एक। अब हम बात करते हैं कि कैसे हम चार में से दो को घटाते हैं। तो यह तो बहुत आसान है। चार में से दो गए तो कितना बचा? दो। तो बच्चों ये है हमारे पांच अंक के प्रश्न। अब हम बच्चों बात करते हैं कि कैसे हम छह अंकीय संख्याओं का घटाएंगे। तो छह अंकीय संख्याओं में क्या अंतर होता है बच्चों? यहाँ पर हम बात करते हैं जब इकाई, दहाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार, लाख, कहाँ तक की संख्या आ जाएंगी? लाख तक की संख्या। तो घटाना आरंभ करते हैं। आइए देखते हैं कैसे। तीन में से पाँच जा नहीं सकते तो हम क्या करते हैं, चार में से एक हासिल यहाँ ले लिया, इसे क्या हुआ? तेरह हो गया। तेरह में से पाँच बताइए जल्दी से कितना बचा? आठ। और अब यहाँ पर चार की जगह क्या आ गया? तीन। तो तीन में से छह नहीं जा सकते, तो फिर से दहाई का पड़ोसी मित्र कौन है बच्चों? सैकड़ा। और आप जानते हैं हम उधार किससे लेते हैं? केवल अपने पड़ोसी मित्र से। तो पांच में से एक उधार यहाँ लिया, यहाँ बचा चार और यहाँ हो गया हमारा तेरह। तो तेरह में से छह बताइए कितने बचे? बताइए जल्दी से। तेरह में से छह गए तो जल्दी जवाब दो। वेरी गुड, आपके बचे सात। और ये जवाब दिया था हमारी खुशी ने। अब चार में से सात नहीं जा सकते तो यहाँ से एक हासिल ले लिया और सात में कितना बच गया? छः। तो चौदह में से सात गए तो कितने बचे बच्चों? सात। और अब हम छः में से तीन को घटा देते हैं। छः में से तीन गए तो बचे तीन, इसमें हासिल की कोई ज़रूरत हमें नहीं है। आठ में से चार गए तो बचे चार। तो बच्चों और अब हमारी संख्या आती है हमारी अंतिम संख्या, यानी कि हमारी लाख। अब हम लाख में भी ऊपर छः है और नीचे दो है, तो छः में से दो आसानी से आपका घट जाएगा। तो घटाइए, छः में से दो गए तो कितने बचे बच्चों?
चार। और इस तरह हम अपने लाख तक के प्रश्नों को घटा सकते हैं। तो बच्चों, इस तरह आपने देखा कि कैसे हम लाख तक की संख्याओं को घटा सकते हैं, जैसे इकाई, ढाई, सैकड़ा, हजार, दस हजार और लाख। तो यानी कि छह अंक की संख्या हमारी कौन सी होती है? लाख तक की संख्या। अब आप छह अंकों की संख्या का घटाना बहुत अच्छी तरह समझ गए हैं। अब मैं आपको एक और मुख्य बात बताती हूँ। ये वही प्रश्न है। अब इसमें आपने मुझसे ये तो पूछा ही नहीं कि हम जिस संख्या से घटाएंगे उसको क्या कहेंगे। तो बच्चों, जैसे ये संख्या हमारी बड़ी संख्या है, इसमें से जब हम घटाते हैं तो उस संख्या को कहते हैं वियोज्य, और जो संख्या को हम घटाते हैं उस संख्या को कहते हैं वियोजक। यानी कि जो संख्या हमारी बड़ी संख्या होती है वो वियोज्य कहलाती है, और जो छोटी संख्या जो घटाई जाती है उसको हम वियोजक कहते हैं। और वियोज्य तथा वियोजक के शेष को, इन दोनों के बीच में जो शेष होता है उसे हम कहते हैं अंतर। तो यह बात आशा करती हूँ आपको समझ में आ गई होगी। अब हम चलते हैं अपनी नेक्स्ट स्लाइड की तरफ। तो बच्चों, आप देख रहे हैं ये क्या है? ये है हमारे अत्तू का परिवार, और इस परिवार में हैं उनके दादाजी, दादी, मम्मी, पापा और एक छोटी बहन। अत्तू के दादाजी जब जॉब करते थे तो वो हमेशा कुछ ना कुछ बचाते रहते थे, और बचत करना तो बहुत अच्छी बात है। आपने भी देखा है, आप सब करते हैं बचत। आपको बचत करनी चाहिए क्योंकि वो बचत आपके भविष्य में काम आती है। तो जब अत्तू के दादाजी रिटायर हुए तो उन्होंने जो पैसे मिले वो थे सात लाख बयासी हजार चार सौ पैंतीस रुपये। देखा उनकी छोट की गई छोटी-छोटी बचत कितनी काम आती है। बच्चों, आप सभी को बचत करनी चाहिए क्योंकि एक बूंद बूंद करके ही घड़ा भरता है। और अब उन्होंने सोचा कि इस पैसे को हम कैसे खर्च करें, तो उन्होंने प्लान किया कि क्यों ना हम एक घर बनाते हैं, और उन्होंने एक घर बनाया। घर बनाने में उन्होंने खर्च किए सात लाख बारह हजार पाँच सौ चौरासी रुपये। तो बच्चों, अब अत्तू के दादाजी के पास कितने पैसे बचे? तो इसी प्रश्न को हम एक इबारती प्रश्न के रूप में बनाते हैं।
जब भी हम इबारती प्रश्न बनाएंगे तो हमें ध्यान रखना है कि हम केवल मुख्य बिंदुओं को ही ध्यान रखेंगे। जैसे दादाजी के पास रुपए थे सात लाख बयासी हजार चार सौ पैंतीस रुपये और उन्होंने घर बनवाने में रुपए खर्च किए सात लाख बारह हजार पाँच सौ चौरासी रुपये। अब उनके पास कितने रुपए बचे? इस तरह से हम इबारती प्रश्नों का निर्माण करते हैं। और बच्चों, एक अभ्यास कार्य आपको दे रही हूँ। आपको करना है कि आपके पापा को जो सैलरी मिलती है और वो आपकी मम्मी को घर के घर के खर्च के लिए जितने पैसे देते हैं, कितने खर्च होने के बाद कितने पैसे आपके पास शेष बचते हैं, तो इसको आप इबारती प्रश्न के रूप में हल करें। और बच्चों, एक और प्रश्न मैं आपको देती हूँ। आपको आपकी जो पॉकेट मनी मिलती है, कितनी पॉकेट मनी मिलती है और कितनी आप खर्च कर देते हैं, इन दोनों को आप कैसे लिखेंगे और उन दोनों का अंतर करके, और साथ में जो दादी जी आपको चुपचाप पैसे देती हैं वो भी इसमें ऐड कीजिएगा, क्योंकि वो भी आपकी पॉकेट मनी में ही काउंट होते हैं। तो इस तरह से आप एक और इबारती प्रश्न का निर्माण करेंगे। बच्चों, आपको ये भी बताना है कि कैसे आपका दूध वाला आता है और दूध के जो पैसे आपकी मम्मी देती हैं और जितने पैसे दूध के पापा ने आपको दिए थे तो उसमें से कितने पैसे बचे, यह भी आपको उसमें ऐड करके सब्ट्रैक्ट करके लिखना है। और तो बच्चों, आज हमने सीखा कि कैसे छह अंकों की संख्याओं में से उधार लेकर घटाएंगे, दी गई संख्याओं में से कैसे हम इबारती प्रश्नों का निर्माण करेंगे, जिस संख्या से घटाते हैं उसे वियोज्य संख्या कहते हैं, जिस संख्या को घटाते हैं उसे वियोजक कहते हैं, वियोज्य तथा वियोजक के बाद प्राप्त शेष को अंतर कहते हैं। और बच्चों, यह है आपका गृह कार्य। पहले आप छह अंकों की संख्या को घटाएंगे, फिर आप पांच अंकों की संख्या को घटाएंगे। और ये जो प्रश्न है कि इस संख्या में कितना जोड़ें कि योगफल इतना हो जाए, इस पर आप ध्यान देंगे कि केवल आपको कितना हम जोड़ेंगे। जैसे कि सपोज करो आपके पास में ये चार पेंसिल हैं और हम इसमें कितनी पेंसिल जोड़ें कि हमारे पास कितनी हो जाए, आठ हो जाए। तो बच्चों, इस तरह से जोड़ने के लिए हमें उसमें से छोटी पेंसिल को घटाना पड़ेगा।
इसी तरह आप ये प्रश्न करेंगे। तो बच्चों, जो आपको गृह कार्य दिया गया है, आप अपना गृह कार्य सभी कॉपी में करेंगे। धन्यवाद।